Hello friends, welcome back MK KNOWLEDGE GROUP में आप सभी का स्वागत है। आज इस वीडियो में मंडी इंस्पेक्टर और उप निरीक्षक के लिए सामान्य ज्ञान के महत्वपूर्ण क्वेश्चनों को आपके समक्ष लेकर आए हैं। आज हमारे इस नेक्स्ट टेस्ट है, इस टेस्ट में हम देखने वाले हैं कि किस प्रकार से आने वाले एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, उसी को ध्यान में रखकर यह टेस्ट बनाया गया है। तो प्लीज़ इसमें लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और हमारे टेलीग्राम ग्रुप MK KNOWLEDGE पर भी आप जुड़ सकते हैं। चलिए हम बात करते हैं। पहला इसमें क्वेश्चन है, सुमिलित करना है, इसमें राइट आंसर आपको बताना है। शंकराचार्य, रामानुजाचार्य, माधवाचार्य और निम्बार्काचार्य हैं। द्वैतवाद, विशिष्टाद्वैतवाद, अद्वैतवाद और भेदा भेदवाद है। इसमें से आपको सुमिलित करना है और सही उत्तर का चुनाव करना है। तो इसका राइट आंसर मैं आपको बता रहा हूँ, इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, यानी एक का इसका राइट आंसर सी नंबर होगा। यानी जो शंकराचार्य हैं, शंकराचार्य क्या हैं, अद्वैतवाद से संबंधित हैं। शंकराचार्य अद्वैतवाद, रामानुजाचार्य विशिष्ट अद्वैतवाद, माधवाचार्य जो हैं, ठीक है, इसका राइट आंसर सी नंबर आप लोग देख लीजिएगा। ए का इसमें थ्री हो जाएगा, शंकराचार्य अद्वैतवाद, रामानुजाचार्य विशिष्ट अद्वैतवाद और माधवाचार्य जो हैं आपका भेदा भेदवाद। इसका राइट आंसर हो जाएगा माधवाचार्य भेदा भेदवाद। और निम्बार्काचार्य जो हैं आपका द्वैतवाद, निम्बार्का यानी कि द्वैतवाद, इसे याद रख सकते हैं। जैसे शंकराचार्य अद्वैत, रामानुज जो हैं विशिष्ट हैं, माधवाचार्य हैं भेदाभेद, द्वैताद्वैत ऐसे भी कह सकते हैं। माधवाचार्य को भेदाभेद या द्वैताद्वैत भी कह सकते हैं, ठीक है। और निम्बार्काचार्य को हम द्वैतवाद कह सकते हैं। तो इस टाइप से आप याद रखेंगे, क्योंकि प्राचीन भारत के दार्शनिक और उनके दर्शन से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हर एग्जाम में एक दो क्वेश्चन बनता है, इसलिए यह क्वेश्चन आपके लिए महत्वपूर्ण है। इसे बार बार रिवीजन करें ताकि आपको अच्छे से याद रखें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम बढ़ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुद्धिमत्तापूर्ण जो है उड़ान नियंत्रण व्यवस्था से संबंधित निम्न कथनों पर विचार कर सही उत्तर का चुनाव कीजिए। इसमें दिया गया है किसे N S, N A S A ने विकसित किया है। इसका उपयोग N F fifteen B aircraft में किया जाता है। 2003 में पहली बार I F C S generator का परीक्षण किया गया था। यह कृत्रिम तंत्रिका तंत्र का उपयोग करता है। तो बुद्धिमत्तापूर्ण उड़ान नियंत्रण व्यवस्था को संदर्भित किया गया है, तो इसका राइट आंसर सी नंबर होगा, ए बी सी डी, यानी कि सभी क्या हैं, सही हैं। यानी कि इससे क्या होता है, एन ए एस ए ने विकसित किया था बुद्धिमत्तापूर्ण उड़ान के लिए, और इसका उपयोग N F fifteen B aircraft में किया जाता है। और 2003 में पहली बार I F C S generator का परीक्षण किया गया था। यह कृत्रिम तंत्रिका तंत्र का उपयोग भी करता है। निर्धनता रेखा, जिसे हम पॉवर्टी लाइन से ऊपर रहने वाले परिवारों के लिए विद्युत कनेक्शन देने की सब्सिडाइज दर हर घर में उजाला के अंतर्गत क्या है, तो इसका राइट आंसर बताना है। इसका राइट आंसर हो जाएगा तीसरा का इसका राइट आंसर हो जाएगा 400 यूनिट से अधिक जो हैं 400 यूनिट तक के बिजली बिल को सब्सिडाइज कर दिया है और हाफ बिजली योजना योजना के तहत इस प्रकार से निर्धनता रेखा के अंतर्गत परिवारों के लिए विद्युत कनेक्शन दिया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कर्मचारी दिल्ली संचालन से राजस्व प्रशासन से संबंधित है। तो निम्नलिखित में कौन ऐसे कर्मचारी थे जो दिल्ली सल्तनत के राजस्व प्रशासन से संबंधित थे? इसका राइट आंसर आपको बताना है। इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, यानी कि मुहसिलान। इस प्रकार से जो है दिल्ली सल्तनत से, राज्य प्रशासन से, मुगल प्रशासन से क्वेश्चन बनता है। मुहसिलिन, बालाहार और इसका राइट आंसर हो जाएगा खोत। ये सभी क्या थे? दिल्ली सल्तनत से संबंधित थे। पटवारी इसमें संबंधित नहीं थे। पटवारी तो आधुनिक काल की एक राजस्व प्रणाली के अंतर्गत एक पद है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरकार के गैर कर राजस्व यानी कि नॉन टैक्स रेवेन्यू में किसे शामिल किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर, यानी उपरोक्त सभी को शामिल किया जाता है। ब्याज को, लाभांश प्राप्तियां और बाह्य अनुदान को भी राज्य सरकार के गैर राजस्व यानी कि नॉन टैक्स रेवेन्यू में शामिल किया जाता है। 2011 की जनगणना के अनुसार जनसंख्या घनत्व अधिक है। बहुत बार इस प्रकार से जनगणना से एग्जाम पूछा जाता है, तो जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक किस राज्य का है? 2011 के अनुसार जनगणना का जो जनसंख्या घनत्व है वह पश्चिम बंगाल का सबसे अधिक है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी नंबर। भारत में 14 दिसंबर को किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? 14 दिसंबर, याद कीजिए 14 दिसंबर को किस दिवस के रूप में मनाया जाता है, आपको इसे आंसर देना है। भारत में 14 दिसंबर को मनाया जाता है राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस। भारत में 14 दिसंबर को मनाया जाता है राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस। किस शब्द का उपयोग संविधान में नहीं किया गया है? प्राइम मिनिस्टर प्रधानमंत्री, मंत्रिमंडल कैबिनेट, मंत्रिपरिषद काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, उच्च सदन अपर हाउस, निम्न सदन लोअर हाउस। सही उत्तर का चयन करना है आपको। किस शब्द का उपयोग मंत्री संविधान में नहीं किया गया है आपको बताना है। इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, प्रधान सॉरी मंत्रिमंडल का जो है नहीं किया गया है। और इसमें उच्च सदन और निम्न सदन की बात जो है आपको संविधान में उल्लेख नहीं किया गया है। इस प्रकार की चीज़ें आपको संविधान में देखने को नहीं मिलेगा। जबकि प्रधानमंत्री का पद एवं मंत्रिपरिषद शब्द का उल्लेख जो है मंत्रिमंडलीय शब्द सॉरी मंत्रिपरिषद और प्रधानमंत्री शब्द का जो उपयोग है वह संविधान में किया गया है और उसका उल्लेख भी मिलता है, परंतु मंत्रिमंडल और उच्च सदन निम्न सदन का उल्लेख संविधान में नहीं किया गया है। टोंडा जनजाति पाई जाती है, इसका राइट आंसर आपको बताना है। टोंडा जनजाति किस राज्य में पाई जाती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, यानी कि तमिलनाडु राज्य में टोंडा जनजाति पाया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस हिंदी वर्ष विक्रमी संवत में संविधान सभा ने संविधान को अंगीकृत किया था?
तो इसका राइट आंसर बताना है कि हिंदी वर्ष में संविधान सभा ने संविधान को अंगीकृत किया था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, यानी कि 2006 एकीकृत किया गया था। आप लोग देखते होंगे प्रस्तावना में इस प्रकार की चीज़ें हैं। निम्नलिखित में से कौन सा पृथक श्रेणी का युद्धपोत है? पृथक श्रेणी का युद्धपोत है, इसे बताना है। इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, आईएनएस विक्रांत। ठीक है, पृथक श्रेणी का युद्धपोत है। निम्न में से कौन सा गैर नवीनीकरण संसाधन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका डी नंबर, जीवाश्म ईंधन, नॉन रिन्यूएबल संसाधन है। उचित संबंध को जोड़िए इसमें चंद्रताल, लोकटक झील, रुद्रसागर झील, चिल्का झील। सभी लोग जानते होंगे लोकटक झील मणिपुर में है, ठीक है, चिल्का झील उड़ीसा में है, ठीक है, चंद्रताल हिमाचल प्रदेश। इसका राइट आंसर आपको बताना है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ये नंबर, और चंद्रताल हिमाचल प्रदेश है और बी का इसमें हो जाएगा रुद्रसागर त्रिपुरा में स्थित है। जस्टिस दलबीर भंडारी क्या है इसे बताइए। इसका राइट आंसर हो जाएगा चौदह का डी नंबर, यानी कि दूसरी बार अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में जज चुना गया है। मलेशिया में आयोजित ग्रैंड प्रिक्स 2017 का खिताब किसने जीता था? करंट अफेयर संबंधित क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1923 के निर्वाचन में स्वराज्य दल ने निम्नलिखित प्रांतों को विधान परिषद में बहुमत प्राप्त किया। तो इसका राइट आंसर होगा ये नंबर, यानी कि केवल मध्य प्रांत ने। ठीक है, मध्य प्रांत ने 1923 के निर्वाचन में क्या था। स्थापत्य कला की द्रविड़ शैली से निम्नलिखित मंदिर संबंधित हैं। तो द्रविड़ शैली कौन कौन सा मंदिर बना हुआ है, क्वेश्चन इसमें है, पूछा गया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा द्रविड़ संबंध, द्रविड़ शैली से संबंधित है। इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, यानी कि मामलपुर के रथ मंदिर, मदुरई के मीनाक्षी मंदिर और इसका हो जाएगा तिरुवल्लम का परशुराम मंदिर। ये क्या है, द्रविड़ शैली से निर्मित जो है मंदिर है। तो स्थापत्य कला से इस प्रकार के क्वेश्चन पूछा जाता है। निम्न में से कौन सा वैश्विक तापन ग्लोबल वार्मिंग का संभावित परिणाम होगा या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। समुद्री जल स्तर का वृद्धि होगा, वर्षा प्रतिरूप रेन पैटर्न का बदलना होगा, प्रवाल भित्तियों एवं प्लैंकटन्सों का विनाश होगा। जब ग्लोबल वार्मिंग बढ़ता है तो पृथ्वी का तापमान बृहद रूप से बढ़ जाता है, जिसके कारण से जो बर्फ़ होते हैं वह हिमालय पर या जो पर्वतीय क्षेत्र में बर्फ़ पाए जाते हैं वह पिघलना शुरू होगा, जिसके कारण से समुद्री जल स्तर में वृद्धि होगा और जिसके कारण से बादल के प्रतिरूप में भी पैटर्न में भी बदलाव आएगा, जिसके कारण से वर्षा वर्षा का प्रतिरूप बदल सकता है। कहीं पर अधिक वर्षा, कहीं पर कम वर्षा होगी।
सदाबहार नदियाँ नीरा जो बहती हैं वह सूख जाएंगी और प्रवाल भित्तियों एवं प्लेक्टसों का विनाश हो जाएगा, क्योंकि समुद्र में अत्यधिक मात्रा में तूफान और भूकंप या जल के सुनामी के कारण ये प्रवाल भित्ति नष्ट होंगे। तो इस प्रकार से सभी इसके पर कारण हो सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्लूटूथ प्रौद्योगिकी के बारे में आपको बताना है। इसका राइट आंसर क्या होगा? लैंडलाइन फोन मोबाइल कनेक्शन संचार की सुविधा प्रदान करता है। तो इसका राइट आंसर सभी लोग जानते होंगे। इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, यानी उपकरणों के मध्य बेतार संचार की सुविधा प्रदान करता है ब्लूटूथ प्रौद्योगिकी। नेक्स्ट है, बायोमैग्निफिकेशन से तात्पर्य क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर, यानी कि अपक्षयी जो है प्रदूषकों की सांद्रता में वृद्धि, क्योंकि वे खाद्य श्रृंखला से होकर आगे हो जाते हैं, जिसे हम बायोमैग्निफिकेशन हम से जानते हैं। आर्थिक सलाहकार परिषद का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? इसका राइट आंसर होगा आर्थिक सलाहकार परिषद का अध्यक्ष जो है, थोड़ा सा ये करंट अफेयर्स क्वेश्चन है। लाख उद्योग का विकास सबसे अधिक किस राज्य में मिलता है? तो लाख उद्योग का जो है विकास, इसका ये नंबर राइट होगा, झारखंड से मिलता है। वर्ष 2017-18 के बजट के लिए केंद्र सरकार के राजकोषीय घाटा का लक्ष्य क्या था? तो 2017-18 के इसमें पूछा गया है। इसी प्रकार से 2018-19 में भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपनी प्रकृति में कौन सा सुमिलित नहीं है? सरकारी विधेयक, धन विधेयक, वित्त विधेयक, निजी सदस्य विधेयक। अपनी प्रकृति में कौन सा सुमिलित नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर, यानी कि निजी सदस्य विधेयक अपनी प्रकृति में सुमिलित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रथम शहर है जिसके सार्वजनिक स्थानों में वाईफाई इंटरनेट कनेक्टिविटी की सुविधा प्रदान करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, यानी कि मुंबई ऐसा शहर है जो प्रथम शहर है जिसके सार्वजनिक स्थानों में वाईफाई इंटरनेट कनेक्टिविटी की सुविधा प्रदान किया गया है। आई यू सी एन सी जो लाल सूची रेड डाटा बुक है, निम्न में से किसके संरक्षण से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जल संरक्षण, मृदा संरक्षण और इसमें जैव विविधता। तो जो आई यू सी एन होता है, सूची रेड डाटा बुक है, वह जैव विविधता से यानी कि बायोडाइवर्सिटी से संबंधित होता है। तो इस प्रकार की चीज़ें आप याद रख सकते हैं। इसी प्रकार के नए नए वीडियो के लिए हमारे चैनल को आप लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।